Hello folks, welcome to Looplearnings और ये है नेक्स्ट वीडियो और हम बना रहे हैं inventory management system. जैसे कि आपको पता है पिछली वीडियो में मैंने डेमोस्ट्रेट किया था टेबल्स क्रिएट करना sql server में, और हम उसी वीडियो को कंटिन्यू कंटिन्यू करेंगे, उसी मोमेंटम को कंटिन्यू करेंगे परहैप्स, और हम क्रिएट करेंगे फर्दर जो भी टेबल्स रह गए हैं उनको। चैनल को अगर आप अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर कर लें, बेल का आइकॉन हिट कर लें ताकि आपको नोटिफिकेशन मिले जब भी मैं नई वीडियो अपलोड करूँ। सबसे पहले मैं वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपका शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ, thank you बोलना चाहता हूँ सबको, जिन जिन लोगों ने भी चैनल को सब्सक्राइब किया हुआ है। पाँच हज़ार सब्सक्राइबर हो गए। मैंने कभी ऐसा सोचा भी नहीं था कि पाँच हज़ार सब्सक्राइबर हो जाएंगे मेरे चैनल पे। ऑल्दो ये इतने मतलब as compare to other channels I am just minus a channel है मेरा, लेकिन uh, फिर भी आप लोगों का जो सपोर्ट है I am really thankful for that. So keep supporting and keep telling others about this channel, और keep telling me as well where I am doing okay, where I am not doing okay. So give me the feedback, comments में आप लिखा करें ताकि मुझे पता चले। चले आज इतना ही भाषण, बट थैंक यू अगेन। अब चलते हैं कि हम आज की वीडियो में क्या करने वाले हैं। जैसे मैंने आपको बताया कि जैसे पिछली वीडियो में हमने टेबल्स बनाए थे, इस वीडियो में भी हम टेबल्स में ही कंटिन्यू करेंगे और नेक्स्ट वीडियो में हम रिलेशनशिप्स क्रिएट करेंगे। और हम बना रहे हैं inventory management system. मैं आपको रिपीट कर दूं अगर आपने अभी फॉरवर्ड किया और आप यहाँ से स्टार्ट किए, और हम आज की वीडियो में टेबल्स बनाएंगे। सो, हम कंटिन्यू करेंगे। जो आज का पहला टेबल है इस वीडियो का, वो हमने बनाना है परचेज टेबल। ओके, सो आपको पता है परचेज टेबल किस मकसद के लिए इस्तेमाल होना है, जैसे कि नाम से आपको पता है, क्योंकि inventory management system है तो जाहिर सी बात है हमने स्टॉक परचेज करना है, मटेरियल परचेज करना है, जो भी प्रोडक्ट्स आप कस्टमर ने यूज़ करनी है, आपने स्टोर करनी है अपने वेयर हाउस में, सो उनकी परचेज होनी है। तो जो भी परचेज का रिकॉर्ड होगा उसको हम प्रॉपरली स्टोर रखेंगे कहीं ना कहीं पे, राइट। सो यहाँ पे ही ये दो दो टेबल्स जो हैं, परचेज और परचेज डिटेल, ये दोनों एक ही लड़ी के टेबल्स हैं, एक ही पर्पज़ के लिए इस्तेमाल होंगे और इन इन टेबल्स में ही हम डेटा सेव करेंगे जो हमारा परचेज के रिलेटेड है, ताकि बाद में अकाउंटिंग हो सके कि कितना परचेज किया है हमने, और ये इम्पोर्टेंट होता है। So let's let's go ahead और हम sql server में जाते हैं और यहाँ पे आपको पता है हम I M S plus use कर रहे हैं हमारा database उर्दू इस चैनल के लिए। सो, हमने कुछ टेबल्स ऑलरेडी बनाए। सो, नया टेबल बनाने के लिए ऑफ कोर्स मैं राइट क्लिक करूँगा टेबल्स के ऊपर, ठीक है, और न्यू और टेबल पे क्लिक करूँगा और ये अब हमारा ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस ओपन हो जाएगा, जिसमें हम टेबल्स के अंदर टेबल के अंदर जो फील्ड्स हैं, कॉलम्स हैं, वो हम क्रिएट करें। सो सबसे सबसे पहला कॉलम परचेज आईडी ऑफ कोर्स ये प्राइमरी की है और इंट ये होगी, नॉट नल नहीं चाहिए। और uh, मैं यहाँ पे इसकी प्रॉपर्टी जो है इसमें आके उसको मैं जो इसकी जो इसकी आइडेंटिटी स्पेसिफिकेशन है उसको मैं यस कर देता हूँ, ठीक है। जो यस किया, आइडेंटिटी इंक्रीमेंट और सीट भी वन वन हो गया। सो ये इसका मतलब है कि बिल्कुल सही काम कर रहा है। सो इसको हमने, क्योंकि ये प्राइमरी किया है तो हमने कोई आइडेंटिफिकेशन इधर नहीं है इस वक्त, लेकिन हम यहाँ पे मेन्यू पे क्लिक करेंगे तो ये आइडेंटिफिकेशन आ जाएगी। चले हम नेक्स्ट कंटिन्यू करते हैं। सप्लायर, सप्लायर क्योंकि हमारा टेबल ऑलरेडी है सप्लायर की इंफॉर्मेशन स्टोर करने के लिए, तो उसके लिए हम इंट ये फॉरेन की है। परचेज डेट, परचेज डेट भी इंपॉर्टेंट है कि हमने कब परचेज किया मटेरियल। सो ये हम इसको null is null not null रखेंगे। स्टेटस, स्टेटस भी वारचार है क्योंकि ये टेक्स्ट फील्ड है तो हम वारचार स्टेटस ट्वेंटी रखेंगे, ठीक है। ये हमारा टेबल हो गया क्रिएट। सेव करते हैं इसको कंट्रोल एस प्रेस करके, तो टेबल का नाम रखते हैं परचेज, ठीक है, परचेज। और ये हो गया हमारा टेबल सेव। अब हम नेक्स्ट टेबल क्रिएट करेंगे जो कि उसी के रिलेटेड है, परचेज डिटेल्स के नाम से। इस टेबल में ऑफकोर्स अगर आपने पांच डिफरेंट लाइन आइटम्स, यानी कि एक प्रोडक्ट का जो होती है वो एक लाइन आइटम होती है, क्वांटिटी भले कितनी भी हो। सो उसके लिए हम आ, इस टेबल में डेटा स्टोर करेंगे। Okay, so let's go ahead and create. So right click करेंगे, राइट क्लिक न्यू टेबल, और यहाँ पे हम स्टार्ट करेंगे purchase detail ID int, again ये प्राइमरी की है तो हमें वो सारा प्रोसेस दोहराना पड़ेगा कि इसकी आइडेंटिटी स्पेसिफिकेशन यस, और ये प्राइमरी की है तो हम इस पर प्रेस करेंगे। सो परचेज आईडी ये फॉरेन की है, सो लेकिन हम इस नॉट नल। उसके बाद प्रोडक्ट आईडी ये भी फॉरेन की है, इसको भी हम नॉट नल रखेंगे। उसके बाद कॉस्ट प्राइस ये भी इंट होगा। आ, उसके बाद क्वांटिटी ये भी इंट होगा, और the selling price total cost sorry ये भी हमारा इंट होगा, और स्टेटस हमारा वारचार होगा, ठीक है। सो वारचार फिफ्टी है लेकिन ट्वेंटी फील्ड इनफ है स्टेटस के लिए। सो ये हमारे एक, एक और टेबल क्रिएट हो गया, हम इसको कंट्रोल एस प्रेस करते हैं। सो इस टेबल का नाम रखते हैं परचेज डिटेल्स, ठीक है। सो ये हमारा हो गया एक और टेबल। अब हम नेक्स्ट कंटिन्यू करते हैं सेल्स। सो जिस तरह हमने परचेज टेबल का बनाया, परचेज टेबल और परचेज डिटेल टेबल, उसी तरह हम वही मैकेनिज्म हम कंटिन्यू करेंगे और सेल्स के लिए भी, क्योंकि ज़ाहिर सी बात है आपने अगर जब स्टॉक परचेज किया है तो उसको सेल भी तो करना है ना। हमने स्टॉक ऐसे रखने के लिए तो नहीं ना परचेज किया किसी कंपनी ने, सो या किसी इदारे में, सो हमने इसको सेल भी करना। तो डेफिनेटली हम सेल्स का जो रिकॉर्ड है उसको मेंटेन करने के लिए, उसको कैप्चर करने के लिए ये जो दो टेबल्स हैं सेल्स और सेल्स डिटेल्स, ये हम क्रिएट करेंगे। सिमिलर स्ट्रक्चर है जो हमने परचेज के लिए किया था। Okay, so let's start. So पहली फील्ड हमारी होगी ऑर्डर आईडी। न्यू पे जाते हैं, टेबल ऑर्डर आईडी, ये इंट है। I don't think कि मुझे दोबारा बताने की ज़रूरत है, जो प्रोसेस मैं स्टेप्स मैं रिपीट कर रहा हूँ वो सब टेबल्स के लिए एक ही हैं। सो अभी तक आप, आप भी अगर प्रैक्टिस करें, आप सिर्फ देखेंगे तो आपको कुछ पता नहीं चलता। इसलिए मेरी वीडियो को जो ड्यूरेशन है वो दो मिनट होता है, तीन मिनट होता है <laughs> मैक्सिमम एवरेज ड्यूरेशन। मैं ये नहीं कहता कि सब दो मिनट तीन मिनट दे, मिनट देखते हैं, लेकिन ज़्यादातर लोग इतना ही देखते हैं। वो इसलिए क्योंकि आप प्रैक्टिस नहीं कर रहे होते, आप सिर्फ वीडियो देख रहे होते हैं। आप प्रैक्टिस करें साथ, आपको भी मज़ा आए, मुझे भी पता चले कि आप सीख रहे हो कुछ। सो एनीवे, सेल्स डेट, ये डेट डेटा टाइप होगा, नल नहीं चाहिए, नल तो कोई भी फील्ड नहीं होनी चाहिए भाई। अच्छा, कस्टमर नेम, किसी ने मुझे रिकमेंड किया था कि आप कस्टमर का भी टेबल क्रिएट किया, तो यहाँ पे टेक्स्ट है लेकिन हम आ, इसको हम इंट यानी कि नंबर फील्ड, क्योंकि ये फॉरेन की के आ, लिए इस्तेमाल होगा, इसका हम टेबल बाद में क्रिएट कर लेते हैं। स्टेटस वारचार, ठीक है, अगेन स्टेटस वारचार फिफ्टी आ रहा है, ट्वेंटी करेंगे इनफ है। सो सेव कर लेते हैं और ये सेल्स टेबल इसका नाम रख लेते हैं, क्लोज। अब हम जाते हैं जी सेल्स डिटेल्स। जैसे बिल्कुल हमने परचेज डिटेल्स का क्रिएट किया था, उसी तरह सेल्स डिटेल का भी टेबल हम क्रिएट करते हैं। सो, उसके लिए राइट क्लिक करेंगे, न्यू टेबल, और यहाँ से जाके हम कॉपी कर लेते हैं सेल्स ऑर्डर डिटेल आईडी, और ये क्योंकि प्राइमरी की है, नल नहीं चाहिए। अगेन हम इसमें आएंगे identity specification and will mark it as yes, और यहाँ पे आके हम इसको प्राइमरी की डिफाइन कर देंगे। ठीक है, समझ रहे हैं ना। ऑर्डर आईडी ये फॉरेन की है, सो इसको हम इंट रखेंगे क्योंकि हम लिंक क्रिएट करेंगे। प्रोडक्ट आईडी भी फॉरेन की है, ओके, सो इसको भी हम इंट रखेंगे लिंक क्रिएट करने के लिए। सेलिंग प्राइस, ये क्योंकि प्राइस है तो ये भी इंट रहेगी, क्वांटिटी भी इंट रहेगी। तो बहुत सारे इंट फील्ड डेटा टाइप आ रहे हैं, टोटल प्राइस भी इंट रहेगी। भाई सारी फील्ड्स इंट डेटा टाइप हैं। स्टेटस वारचार होगी क्योंकि ये न्यूमेरिकल वैल्यू नहीं है, ये अल्फ़ाबेट्स इसमें होंगे। सेव कर लेते हैं, इसका नाम रखते हैं सेल्स डिटेल्स। ठीक है, देखें, ऑलराइट, देखिए हाउ क्विकली, राइट, इसमें कोई रॉकेट साइंस नहीं है। इसीलिए ये जो प्रिपरेशन हम करते हैं ये ज़रूरी होती है, और मैं यकीन रखता हूँ, वेल हंड्रेड परसेंट इम्प्लीमेंटेशन फिर भी नहीं होती, लेकिन आ, मेरा यकीन यह है कि हम तभी database या कोई भी काम, कोई भी काम, सिर्फ एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर नहीं, कोई भी काम आप करना चाहते हैं तो वो जब आप उसकी प्रॉपर प्लानिंग आप फिनिश कर लेते हैं, जब प्लानिंग फेज़ ओवर होता है तो फिर उसको एग्जीक्यूट करेंगे तो आपका टाइम इतना नहीं लगेगा। मैं ये नहीं कहता कि ये हंड्रेड परसेंट करेक्ट database है, इससे बड़ा सॉलिड नहीं, इसमें भी कुछ मिस्टेक्स हो सकती हैं, कोई चीज़ मैं स्किप कर गया हूँ शायद या कोई चीज़ इस तरह हो सकता है। सो, उसके लिए हमें शायद वापस आना पड़े। तो anyway that's part of the joy right so next table हम क्रिएट करते हैं इन्वेंट्री सो राइट क्लिक करते हैं न्यू टेबल और इन्वेंट्री आईडी ये क्योंकि प्राइमरी की है तो इंट नल नहीं रखेंगे हम। आइडेंटिटी स्पेसिफिकेशन यस और यहाँ पे आके हम की को भी टर्न ऑन कर देंगे। सो, ये हमारा प्रॉपरली बन गया। प्रोडक्ट आईडी ये फॉरेन की है सो इसको हम नॉट नल रखेंगे। उसके बाद प्रोडक्ट आईडी के बाद ट्रांजैक्शन डेट ये क्योंकि डेट है इसको भी हम नॉट नल रखेंगे। ट्रांजैक्शन टाइप इसको ये ट्रांजैक्शन टाइप एक टेबल है हमारा ठीक है ना? सो, लिहाजा हम इसको इंट रखें क्योंकि हम लिंक कर सके उस टेबल के साथ। क्वांटिटी चेंज ये क्वांटिटी चेंज हमारा इंट ये भी हम नॉट नल रखेंगे। और न्यू क्वांटिटी इन स्टॉक ये भी इंट और इसको भी नॉट नल रखेंगे। और स्टेटस हमारा जो है वो आएगा वारचार में okay so varchar twenty okay by the way मैंने आपको एक्सप्लेन नहीं किया, ये टेबल क्रक्स है इस एप्लीकेशन का, ठीक है ना? इस एप्लीकेशन में inventory management system application है करेक्ट सो जो इन्वेंट्री का टेबल है, आप समझ सकते हैं कि वो एक सेंटर पॉइंट इंपॉर्टेंट टेबल है। इसी टेबल में जो भी हम परचेज करेंगे, इसमें ऐड होगा। अगर फॉर एग्जांपल हमने एक क्वांटिटी परचेज की किसी भी लाइन आइटम की, किसी भी प्रोडक्ट की, वो इसमें ऐड होनी है कि एक स्टॉक इन हो गया है। सो, अगर हमने कुछ सेल किया है तो वो स्टॉक आउट होगा तो वो भी इसमें आ, मतलब उसमें कैलकुलेशन होगी माइनस करेगा। सो, ये हम वीबीए के ज़रिए हम इसको कंट्रोल करेंगे। हम वो बाद में जब हम यूज़र इंटरफेस बना रहे हैं फॉर्म्स बना रहे हैं तो तब मैं आपको एक्सप्लेन करूँगा। लेकिन ये टेबल बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है ठीक है ना? इसको उतना ही इंपॉर्टेंट अगला टेबल है वो है अकाउंटिंग। सो अकाउंटिंग भी फॉर एग्जांपल हमने जो परचेज़ किया है जो सेल किया है वो सारी आ, उसकी इंफॉर्मेशन जो है उसको हमने स्टोर करना है और उसमें हमने अकाउंटिंग टेबल में रखना है ताकि जो अकाउंट पेएबल हैं अकाउंट रिसीवेबल हैं उनका हिसाब रखा जा सके। ऑफ कोर्स ये एक बड़ा बेसिक अकाउंटिंग सिस्टम है ये कोई बड़ा सोफिस्टिकेटेड लेवल पे अकाउंटिंग सिस्टम नहीं है लेकिन हम एटलीस्ट बेसिक्स को तो मेंटेन रख सकते हैं ना। सो, चलो इसको पहले हम सेव कर लेते हैं इसका नाम हम रखते हैं इन्वेंटरी टेबल ठीक है। अब जो हमारा सेकंड लास्ट टेबल है वो अकाउंटिंग सो अकाउंटिंग आईडी जो पहली फ़ील्ड होगी राइट क्लिक करें new table accounting ID int null नहीं रखेंगे इसको हम और यहाँ से आके आइडेंटिटी स्पेसिफिकेशन यस कर देते हैं।
और क्योंकि प्राइमरी की है तो हम ये चाबी का निशान क्लिक कर देते हैं। रेफरेंस आईडी, अच्छा रेफरेंस आईडी भी मज़े की बात है। रेफरेंस आईडी अगर हम कोई परचेज करेंगे तो परचेज ऑर्डर क्रिएट होगा, अगर सेल करेंगे सेल्स ऑर्डर क्रिएट, जो भी है नंबर उस ट्रांजैक्शन टाइप के हिसाब से इसमें स्टोर हो जाना चाहिए ताकि हम जब ऑडिट ट्रेल हो तो उसका हिसाब रख सकें, ठीक है। ट्रांजैक्शन टाइप ये फॉरेन की है, सो हम इसको इंट रखेंगे। फिर प्रोडक्ट आईडी ये भी फॉरेन की है, इसको भी इंट रखेंगे। फिर कॉस्ट प्राइस है, ये भी न्यूमेरिक वैल्यूज होंगी तो लिहाजा इंट। सेलिंग प्राइस ये भी इंट होगा। और लास्ट में हम रखते हैं स्टेटस जो कि होगा वारचार। ओके, सो हम वारचार ट्वेंटी रख लेते हैं, नॉट नल। सेव कर लेते हैं ये टेबल और इसको हम नाम देंगे अकाउंटिंग, ठीक है। अच्छा, एक टेबल जो मैंने बताया आपको पहले अर्ज़ किया है कि मैं कस्टमर का क्रिएट करने वाला हूँ जो कि इस डेटाबेस में नहीं है, इस एक्सेल फाइल में नहीं है, क्योंकि मैंने पहले सोचा था कि हम कस्टमर का टेबल क्रिएट करने की ज़रूरत नहीं है, बट किसी ने रिकमेंड किया, सजेस्ट किया कि जी आप कस्टमर का टेबल भी क्रिएट करें। सो here we go, ठीक है। सो हम नया टेबल क्रिएट करते हैं, राइट क्लिक न्यू टेबल, और ये हम कस्टमर आईडी, राइट, सो इंट, और ये भी क्योंकि प्राइमरी की होगी सो लिहाजा हम इसको identity specification is identity yes और चाबी का निशान ऑन कर देंगे। कस्टमर का नाम ये क्योंकि टेक्स्ट फील्ड है तो वारचार, सो इसमें 50 की बजाय हम 200 अलाउ कर देते हैं, लेंथ नॉट नल, और टेलीफोन फॉर एग्जांपल, और फॉर एग्जांपल आपने um, कोई uh, और फील्ड्स ऐड करनी तो ज़रूर कर लें, ठीक है ना। मैं क्योंकि सिर्फ एक डेमोन्स्ट्रेशन कर लूँ लिहाजा इसलिए मैं मिनिमम फील्ड्स ही रखूँगा इसके अंदर ताकि कोई ज़्यादा एंट्रीज ना करनी पड़े। सो let's say email address hundred कर देते हैं और स्टेटस ये हम वारचार रख लेते हैं, स्टेटस इसका भी, ठीक है ना। सो ये जनाब इसको हम सेव कर लेते हैं और कस्टमर्स, तो ये जनाब हमारे टेबल्स क्रिएट हो गए, नज़र नहीं आ रहे, रिफ्रेश कर लें यहाँ से, और ये आप देख सकते हैं ये सारे टेबल्स इस वक्त आ गए हैं यहाँ पे डेटाबेस के अंदर। सो ये थी आज की वीडियो, उम्मीद करता हूँ आपने कुछ सीखा होगा। Thank you very much for supporting, keep supporting. अगर पसंद आई ये वीडियो तो ज़रूर लाइक कर लें, कमेंट्स में मुझे बताएं, और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर कर लें, बेल का आइकॉन हिट कर लें ताकि आपको नोटिफिकेशन मिले जब भी मैं नई वीडियो अपलोड करूँ। थैंक यू सो मच, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक बाय बाय।